नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 23 जुलाई 2024 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है मंगलवार का है, क्रोधी नाम संवत्सर है, सूर्य का दक्षिणायन चंद्रमा है, वर्षा ऋतु है, आषाढ़ महीने के कृष्ण पक्ष की दूसरी तिथि है, नक्षत्र धनिष्ठा है, योग आयुष्मा है। दिन का जो करण है वह गर है और जो रात का करण है वह वनी है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा दोपहर बारह बजकर तैंतीस मिनट से लेकर दो बजकर तेरह मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर नौ मिनट से लेकर बारह बजकर सत्तावन मिनट तक का होगा। कुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वो शुरुआत होगा दोपहर तीन बजकर तिरपन मिनट से लेकर पाँच बजकर तैंतीस मिनट तक और यमगंड काल सुबह नौ बजकर तेरह मिनट से लेकर दस बजकर तिरपन मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है यह चंद्रमा मकर राशि में भ्रमण करेगा। सुबह नौ बजकर बीस मिनट के बाद यह चंद्रमा कुंभ राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा मंगल और हर्षल के साथ केंद्र योग करने जा रहा है। उसी प्रकार बुध के साथ प्रतियोग भी करने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह नौ बजकर बीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके लाभ भाव में भ्रमण करेगा। आपके द्वितीय भाव में स्थित मंगल हर्षल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है और पंचम भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके आज के दिन आपके जो स्पेंडिंग या फिर खर्चे रहेंगे उस पर ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। छोटी मोटी बातों को लेकर आज आपका स्ट्रेस थोड़ा बढ़ सकता है। आपके जो खर्चे रहेंगे या फिर इन्वेस्टमेंट उस पर कंट्रोल करना ज़्यादा आवश्यक होगा। आपके जो मित्र परिवार है उनसे मुलाकात हो सकती है। कुल मिला के देखा जाए तो मिला जुला दिन आपके लिए साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह नौ बजकर बीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके दशम भाव में भ्रमण करेगा और आप ही के राशि में स्थित मंगल हर्षल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है और आपके चतुर्थ भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड थोड़ा स्ट्रेस टेंशन आज के दिन आपके सामने आ सकता है। खुद पर थोड़ा संयम रखना आवश्यक होगा। घर के जो लोग हैं उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण में भ्रमण करेगा। व्यय भाव में स्थित मंगल हर्षल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है और तृतीय भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आज आपको कॉन्फिडेंस एनर्जी लेवल काफी अच्छी देखी जाएगी, लेकिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय आज के दिन बिल्कुल भी नहीं लेना। स्ट्रेस टेंशन भविष्य को लेकर थोड़ा आ सकता है, लेकिन खुद पर थोड़ा कंट्रोल करना आवश्यक होगा। आज के दिन आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में भी ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह नौ बजकर बीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके अष्टम भाव में भ्रमण करेगा। आपके लाभ भाव में स्थित मंगल हर्षल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है और आपके द्वितीय भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। काफी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज्यादा आवश्यक होगा। कटना छिलना इस प्रकार के शारीरिक व्याधि के से रिलेटेड छोटी मोटी बातें आज आपके सामने आ सकती है। किसी भी प्रकार के निर्णय आज के दिन बिल्कुल भी नहीं लेना। आपके आज आपकी जो मानसिकता है वो थोड़े से निगेटिव हो सकते हैं। खर्चों पर भी कंट्रोल करना आवश्यक होगा। दिन आपके लिए अशुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह नौ बजकर बीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके सप्तम भाव में भ्रमण करेगा और दशम भाव में स्थित मंगल और हर्षल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है और आप ही के राशि में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। यह तकरार काफी बढ़ भी सकती है। उसी प्रकार आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके स्वास्थ्य के बारे में भी ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा, कन्या राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह नौ बजकर बीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके षष्ठ भाव में भ्रमण करेगा और भाग्य भाव में स्थित मंगल हर्षल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है और व्यय भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। काफी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज्यादा आ सकती है। उस प्रकार जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय छोटे हो या बड़े आज के दिन बिल्कुल भी नहीं लेना। आज के आपके जो अंदाज है वो चूक सकते हैं। थोड़ा स्ट्रेस टेंशन आज के दिन देखा जा सकता है। दिन आपके लिए अशुभ फलदायी साबित होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह नौ बजकर बीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके पंचम भाव में भ्रमण करेगा और अष्टम भाव में स्थित मंगल हर्षल के साथ ये चंद्रमा केंद्र करने जा रहा है और लाभ भाव में स्थित बुध के साथ ये चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके अगर आप किसी के रिलेशनशिप में है तो आज का जो दिन है दोनों में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन देखे जा सकते हैं, मिसअंडरस्टैंडिंग काफ़ी ज़्यादा हो सकती है और इसका परिणाम आपके रिलेशनशिप पर भी हो सकता है। उसी प्रकार अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हैं तो किसी भी प्रकार के बड़े हो या छोटे रिस्क बिल्कुल भी नहीं लेना। आज आपका जो दिन है वह स्ट्रेसफुल साबित हो सकता है। स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में भी ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह नौ बजकर बीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण करेगा और सप्तम भाव में स्थित मंगल हर्षल के साथ यह चंद्रमा केंद्रीय करने जा रहा है और आपके दशम भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। काफी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। खास करके घर के जो लोग हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। यह तकरार काफी बढ़ भी सकती है। आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी इसी प्रकार की बातें हो सकती है। थोड़ा सा चौकन्ना रहना, खुद पर कंट्रोल करना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह नौ बजकर बीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके तृतीय भाव में भ्रमण करेगा और आपके षष्ठ भाव में स्थित मंगल हर्षल के साथ यह चंद्रमा केंद्रीय करने जा रहा है। भाग्य भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। आज का जो दिन है घूमना फिरना ज्यादा हो सकता है। महत्वपूर्ण काम भी आप हाथ में ले सकते हैं, लेकिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम, कमिटमेंट, प्रोमिसेस, डॉक्यूमेंट से रिलेटेड कोई भी काम आज के दिन बिल्कुल भी नहीं करना। खास करके आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि में चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह नौ बजकर बीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके द्वितीय भाव में गमन करेगा और आपके पंचम भाव में स्थित मंगल हर्षल के साथ यह चंद्रमा केंद्रीय करने जा रहा है और आपके अष्टम भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। काफी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। खास करके आज के दिन आपके जो स्पेंडिंग खर्चे रहेंगे उस पर ध्यान देना बहुत ही ज्यादा आवश्यक होगा। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण इन्वेस्टमेंट आज के दिन बिल्कुल भी नहीं करना। उसी प्रकार अगर आप विवाहित हो तो आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है।
इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह नौ बजकर बीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आप ही के राशि में भ्रमण करेगा। आपके चतुर्थ भाव में स्थित मंगल हर्षल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है और सप्तम भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। काफी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके आज आपका कॉन्फिडेंस एनर्जी लेवल काफी अच्छी देखी जाएगी। लेकिन घर के जो लोग हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। ये तकरार काफी बढ़ भी सकती है। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी परेशानियां हैं वो ज्यादा आ सकती है। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह नौ बजकर बीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके व्यय भाव में भ्रमण करेगा और तृतीय भाव में स्थित मंगल हर्षल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है और आपके षष्ठ भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके आज के दिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम बिल्कुल भी नहीं करना। स्ट्रेस, टेंशन, फ्रस्ट्रेशन आज के दिन ज्यादा बढ़ सकता है। कमिटमेंट, प्रोमिसेस वाली बातें भी नहीं करना। आज के दिन घूमना फिरना ज्यादा हो सकता है। खुद पर थोड़ा कंट्रोल करना बहुत ही ज्यादा आवश्यक होगा। दिन आपके लिए अशुभ फलदायी साबित होगा। तो दोस्तों, ये था दिनांक 23 जुलाई 2024 का संपूर्ण राशिफल। धन्यवाद।